उत्रप्रदेश के जन्पत फिरोजाबाद में जीरा मुख्याले पर समाजवादी पार्टी ने धर्णा परदर्शिन किया उन्नाव की रेप पीडिता ने उपचार के दोरां दम तोर दिया जिससे समाजवादी पार्टी के कारे करताओं ने न्याय के लिए मांग करते हुए नारेबाजी की उन्होंने कहा कि उत्तरप्रदेश में बलात कारियों को योगी सरकार संरक्षन दे रही है ऐसी सरकार को बर्खास्त कर देना चाहिए समाजवाधी पार्टे के कारे करताओं ने कहा कि अगर पिडिता को न्याई नहीं मिला तो हम बड़ा अंदोलन करेंगे दर्णा परदर्शन में मुखे रूप से पूर्व मंतरी चोधरी अशोक कुमार सिंग निवर्तमान विधान सभा अधिक शरीफ खान पूर्व परदेशु पाध्यक्ष आलोक सी पार्टी सहीद सैक्ड़ों लोग दर्णा परदर्शन में मुझूद रसे पार्टी पूरी तरह से अंदरों करेगी राष्ठी अतटch अकलेश जी के नेतरत में और राष्ठी अतटच जी ने कहा है कि पूरे प्रदेश में जहां बलातकार्यक्व की और आसे दिवस्यों की जहां बाढ़ आगई है गुंदों की लूट पार्ट की अत्यारों की उनक अगर आपकी मांगे पूरी ने की गई तो अगला कदम क्या होगा आपका राश्य दग्जी हमारे पार्टी नेसर प्तै करेगा जो भी महां से आदेश मिलेगा उसका पलंग करेगा बचाय नहीं जा सका पीडिता एक किलोमीटर भागी जलने के बाद और कोई भी सरकार पुलीस प्रशाशन उसको बचाने के लिए आगे नहीं नबे परसें जलने के बाद 59 के उपरां तरसकी मौट हो गयोगे तो यह हमारा जो ढणता है यह इस बात के लिए है कि साक्षी योगी चिन्मेानन क्या कर रहे है बलातकार को परश़ रहे चिन्मेंनेजी और आपके उन्दीर सैंगर इन लोगा ने बलातकार कि ये बलातकार कर देनने कि वाली सरकार है और योगी जी और मोदेयी मननी प्रदहनमंद्री मननी मुख्यमंद्रि के बेटियां नहीं तो अन्य क्या मानूं के बेटी की पी हुआ बेटी की म्रत क्या है तो आज तक बलादकारियों के सरकार रोगने में अपराद को सरक्षा दे रही अपरादियों बलादकारियों दोराचारियों को यह सहयोग दे रही है ऐसे ही लेटे स्कुबर पाने के लिए बल इकन को खिक सर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद